स्टार्ट। पटना, बिहार के मूल निवासी प्रख्यात एक युवा फिल्म अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत दिनांक चौदह छः दो हज़ार बीस को अपने मुंबई स्थित बांद्रा के निजी निवास में मृत पाए गए थे। याची भी एक फिल्म अभिनेत्री और मृतक का मित्र है और वह घटना के कुछ दिन पूर्व तक मृतक के साथ तथाकथित लिव इन रिलेशन में रह रही थी। मुंबई पुलिस मृतक के मृत्यु को एक आत्महत्या मानकर दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ चौहत्तर के अंतर्गत मामले की जांच कर रही थी और यह जांच इस निर्णय की तिथि अर्थात 19 अगस्त 2020 तक पूरा नहीं हो पाया था। दूसरी तरफ मृतक के पिता कृष्ण किशोर सिंह के परिवाद पर घटना में संबंधित थाने में याची को आरोपित करते हुए प्रथम सूचना रिपोर्ट दर्ज किया गया और बिहार पुलिस तदनुसार मामले का अन्वेषण करने हेतु बांद्रा पहुंची, किंतु स्थानीय पुलिस ने बिहार पुलिस का सहयोग नहीं किया। अंततः बिहार सरकार ने मामले का सीबीआई से अन्वेषण कराने की सहमति दे दी। इसी बीच याची ने दंड प्रक्रिया संहिता की धारा चार सौ छह के अंतर्गत यह अंतरण याचिका उच्चतम न्यायालय में प्रस्तुत कर मांग की कि सुशांत मामले में पटना के राजीव नगर थाने में भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ छः, तीन सौ इकतालीस, तीन सौ बयालीस, तीन सौ अस्सी, पाँच सौ छः और एक सौ बीस ख के अंतर्गत दर्ज प्रथम रिपोर्ट को और तत्परिणामी सभी कार्यवाहियों को अतिरिक्त मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट, पटना सदर, बिहार के क्षेत्राधिकार से अतिरिक्त मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट, बांद्रा, मुंबई, महाराष्ट्र को अंतरित कर दिया जाए। याची का कथन था कि उसे इस मामले में झूठा फंसाया जा रहा है और घटना से एक सप्ताह पूर्व आठ छः दो हज़ार बीस को ही वह अपने घर चली गई थी। दूसरा यह भी कि मामले में मुंबई पुलिस को ही क्षेत्राधिकार प्राप्त है, पटना पुलिस को नहीं। पैरा। उच्चतम न्यायालय के एकल पीठ ने याची एवं परिवादी के विद्वान अधिवक्ता एवं महाराष्ट्र एवं बिहार के वरिष्ठ विद्वान अधिवक्ता तथा भारत संघ की ओर से solicitor general of India Shri Tushar Mehta को सुनने के बाद विचार के लिए चार प्रश्नों को विरचित करते हुए उन पर निम्न निर्णय दिए। हमारे समक्ष पहला विचारणीय प्रश्न है कि क्या यह न्यायालय दंड प्रक्रिया संहिता की धारा चार सौ छह के अंतर्गत अन्वेषण को अंतरित करने की शक्ति रखता है। दंड प्रक्रिया संहिता की धारा चार सौ छह की उपधारा में इस संबंध में निम्न उपबंध किया गया है। पैरा। जब कभी उच्चतम न्यायालय को यह प्रतीत कराया जाता है कि न्याय के उद्देश्यों के लिए यह समीचीन है कि इस धारा के अधीन आदेश किए जाए, जब वह निर्देश दे सकता है कि कोई विशिष्ट मामला या अपील एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय को या एक उच्च न्यायालय के अधीनस्थ दंड न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय के अधीनस्थ समान या वरिष्ठ अधिकारिता वाले दूसरे दंड न्यायालय को अंतरित कर दी जाए। उपर्युक्त प्रावधान से स्पष्ट है कि धारा चार सौ छह उच्चतम न्यायालय को मामले और अपीलों को अंतरित करने के लिए सशक्त करता है। इस शक्ति के प्रयोग का विस्तार न्याय के उद्देश्यों को संरक्षित करना है। इस न्यायालय के पूर्व निर्णय स्पष्ट करते हैं कि धारा चार सौ छह के अंतर्गत उन मामलों में अंतरण की अनुमति प्रदान किए गए जहां न्यायालय यह विश्वास करती थी कि विचारण पक्षपातपूर्ण हो सकता है और यदि विचारण को जारी रखा गया, उचित और निष्पक्ष विचारण कार्यवाही जारी नहीं रखा जा सकता है। स्टॉप समाप्त।